हेलो गाइस, तो कैसे हो सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे एंड हेल्दी होंगे। आज आप लोग डिस्कस करने वाले चैप्टर नंबर 19 11th NCERT Hindi medium, ठीक है। चैप्टर का नाम है excretory product and their elimination, यानी कि उत्सर्जित उत्पाद एवं उनका निष्कासन। तो चैप्टर की स्टार्ट करते हैं अपन लोग। फर्स्ट ऑफ ऑल अपन लोग बात करते हैं इसके अंदर एक्सक्रीशन क्या होता है। ध्यान समझना, एक्सक्रीशन के बारे में उन्होंने बताया। तो एक्सक्रीशन का मीन्स होता है जो सेल के अंदर उपापचय क्रिया होती है उसके थ्रू जो अमोनिया, यूरिया, यूरिक एसिड या फिर ऐसे जो कंपोनेंट बनते हैं जो बॉडी के लिए हार्मफुल हो या फिर बॉडी के अंदर स्टोर नहीं कर सकते अपन लोग, उनको बॉडी से बाहर रिलीज करना क्या कहलाता है बच्चों? एक्सक्रीशन कहलाता है। लाइक क्या क्या चीज़ बनती है, like ammonia, urea, uric acid, carbon dioxide, water जो एक्सेसिव में बन जाता है, तब इनको बॉडी से बाहर रिलीज करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी हो जाता है, because ये टॉक्सिक सब्सटेंस होते हैं जो अपनी बॉडी के लिए हार्मफुल होते हैं। जब इनको बॉडी से बाहर रिलीज करते हैं उसी चीज़ को अपन लोग क्या बोलते हैं बच्चों? एक्सक्रीशन बोलते हैं। हो सकता है अपन इनको कंप्लीटली बॉडी से बाहर एक्सक्रीट करें या फिर उनको पार्शियल रूप से बॉडी के बाहर एक्सक्रीट करें, ठीक है। नेक्स्ट अपन लोग बात करते हैं जो नाइट्रोजनी वेस्ट प्रोडक्ट बनते हैं वो तीन मेनली होते हैं जो एनिमल्स के अंदर होते हैं, जैसे कि कौन कौन से, urea, ammonia and uric acid. Urea, ammonia and uric acid, ये तीन नाइट्रोजन वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं जो कि नॉर्मली प्राणियों के अंदर बनते रहते हैं, जो नॉर्मली एनिमल्स या एनिमल्स के अंदर ये बनते हैं। इनको बॉडी से बाहर एक्सक्रीट करना क्या कहलाता है, बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो अमोनिया की बात करते हैं, जो अमोनिया होता है वो हाईली टॉक्सिक सब्सटेंस होते हैं। वही अगर बात करें यूरिक एसिड, तो यूरिक जो एसिड होता है वो लीस्ट टॉक्सिक होता है, कम विषाक्त होता है, ठीक है ना। और इसको रिलीज करने के लिए जल की मात्रा भी बहुत कम चाहिए, लेकिन अमोनिया को बॉडी से बाहर एक्सक्रीट करने के लिए जल की अत्यधिक मात्रा की आवश्यकता होती है। आपको मैं बता दूं, एक ग्राम अमोनिया को बॉडी से बाहर रिलीज करने के लिए लगभग 300 से 500 एम एल जल की आवश्यकता होती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपन लोग डिस्कस करते हैं अमोनिया के बारे में। तो अमोनिया को बॉडी से बाहर एक्सक्रीट करने वाले जो एनिमल होते हैं उनको क्या बोलते हैं अपन? एमिनोटेलिक एनिमल। क्या बोलते हैं उनको अपन लोग? एमिनोटेलिक एनिमल बोलते हैं। और इस प्रोसेस को, यानी अमोनिया को बॉडी से बाहर रिलीज करने की जो प्रोसेस होती है उसको अपन लोग क्या बोलते हैं? एमिनोटेलिज्म बोलते हैं। बहुत से ऐसे एनिमल्स होते हैं जो एक्वाटिक एनिमल होते हैं, लाइक जो बोनी फिश होता है, याद रखना ये क्वेश्चन आया हुआ है, बोनी फिश। तो बोनी फिश जो होती है वो अमोनिया एक्सक्रीट करती है। वही अगर बात करें कार्टिलेजिनियस फिश की, तो वो क्या एक्सक्रीट करती है बच्चों? यूरिया एक्सक्रीट करती है, ठीक है। उभयचर यहाँ पे दे रखा है लेकिन ये सही नहीं है। उभयचर के अंदर अगर आप ये मेंशन करो कि जो एम्फीबियंस के लार्वा होते हैं वो अमोनिया एक्सक्रीट करते हैं। लाइक आपने देखा होगा कि जो फ्रॉग का टेडपोल लार्वा होता है वो नॉर्मली कैसा होता है? एक्वाटिक होता है, सिंपल सी बात है। तो जो मेंढक का टेडपोल लार्वा होता है वो जलीय होता है, ठीक है ना, जल के अंदर ही रहता है, जल के अंदर सर्वाइव करता है। तो इस कंडीशन के अंदर वो क्या एक्सक्रीट करता है? वो अमोनिया एक्सक्रीट करता है। तो याद रखना जो उभयचर के लार्वा होते हैं वो अमोनिया एक्सक्रीट करते हैं। क्लियर सी बात है, ओके। इनको ये अमोनिया जो होती है वो नॉर्मली वाटर के अंदर बहुत ही ज़्यादा सॉल्युबल होती है, इसलिए ये वाटर वाले जो एनिमल्स होते हैं, वाटर में रहने वाले जो एनिमल होते हैं वो ईजिली अमोनिया को एक्सक्रीट कर सकते हैं। ये किडनी का कोई भी रोल इसमें नहीं होता है। जो एम्फी जो फिशेस वगैरह होती है वो क्लॉम के थ्रू, याद रखना वो क्लॉम के थ्रू सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा एक्सक्रीशन करती है, ठीक है ना। जो क्लॉम होते हैं, ठीक है, जो गिल्स जिसको अपन लोग बोलते हैं, उनकी सहायता से अपन वो क्या करती है, सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू एक्सक्रीशन करती है। सिंपल सी बात है, ओके।
तो आपको ये अमोनिया वाला पोर्शन याद रखना है, ठीक है ना, सिंपल सी बात है। साथ ही साथ मैंने ये भी बता दिया आपको कि एक ग्राम अमोनिया के निष्कासन के लिए 300 से 500 ml जल की आवश्यकता होती है। एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा, जो लोअर एनिमल होते हैं like protozoa, Porifera, Coelenterata, fresh water fishes वगैरह होती है और एम्फीबियंस के जो लार्वा होते हैं, ये सभी के सभी क्या एक्सक्रीट करते हैं बच्चों, ये अमोनिया एक्सक्रीट करते हैं, ठीक है। देन अपन लोग बात करते हैं इसके अंदर यूरिया की बात करते हैं। तो किसकी बात करेंगे बच्चों अपन लोग, अब यूरिया की बात करते हैं। लाइक फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको मैमल्स के बारे में याद रखना है। तो जो स्तनधारी होते हैं, ठीक है ना, वो क्या एक्सक्रीट करते हैं बच्चों, वो एक्सक्रीट करते हैं यूरिया, ठीक है ना। तो जो स्तनधारी होते हैं यानी मैमल जो होते हैं वो यूरिया एक्सक्रीट करते हैं बॉडी से बाहर। मोस्ट ऑफ एम्फीबियंस, याद रखना आपको, मोस्ट ऑफ एम्फीबियंस जो स्थलीय एम्फीबियंस होते हैं, जो स्थलीय उभयचर होते हैं, वो यूरिया उत्सर्जित करते हैं। और साथ ही साथ समुद्री मछलियाँ भी, ध्यान से समझना, समुद्री मछलियाँ के अंदर आप यहाँ पे लिख लेना जो कार्टिलेजिनियस फिश होती है, ठीक है ना, जो कार्टिलेजिनियस फिश होती है वो कैसे, कौन से वेस्ट प्रोडक्ट का एक्सक्रीट करती है बच्चों, यूरिया का एक्सक्रीट करती है, ठीक है ना, यूरिया का एक्सक्रीशन करती है। तो ये सारी बातें आपको याद रखनी है। तो इसके जो एग्जाम्पल है बच्चों वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है ना। अब बात करते हैं अपनी बॉडी के अंदर क्या अमोनिया बनती है। बिल्कुल बच्चों बनती है, लेकिन अमोनिया को यूरिया में कहाँ पे कन्वर्ट किया जाता है, लीवर के अंदर अमोनिया को यूरिया के अंदर कन्वर्ट कर दिया जाता है। कौन से साइकिल के थ्रू, ऑर्निथिल साइकिल के थ्रू, जिसको अपन क्रैब हैंसलेट साइकिल भी बोलते हैं, ठीक है ना। वैसे तो इसके अंदर इसका जिक्र नहीं किया है, लेकिन क्या पता इससे क्वेश्चन बन जा सकता है, तो आ भी सकता है, कोई दिक्कत इसमें है नहीं है। तो आपको याद रखना है बच्चों कि फ्रॉग वाला केस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे फ्रॉग का जो टेडपोल लार्वा होता है वो अमोनिया एक्सक्रीट करता है और जो अडल्ट होता है वो यूरिया एक्सक्रीट करता है। तो जो यूरिया एक्सक्रीट करने वाले एनिमल होते हैं उनको अपन लोग क्या बोलते हैं बच्चों, उनको बोलते हैं यूरियोटेलिक एनिमल। क्या बोलते हैं उसको अपन लोग, यूरियोटेलिक एनिमल। और इस प्रोसेस को बोलते हैं अपन लोग यूरियोटेलिज्म, ठीक है बच्चों, क्या बोलते हैं उसको अपन लोग, यूरियोटेलिज्म बोलते हैं। अब बात कर लेते हैं यूरिक एसिड की, जो कि लिस्ट सब लिस्ट टॉक्सिक होता है, ठीक है ना, बहुत ही कम विषाक्त होता है और इसको बॉडी से बाहर एक्सक्रीट करने के लिए जल की बहुत ही कम मात्रा चाहिए। मैं आपको बता दूं, एक ग्राम यूरिक एसिड के निष्कासन हेतु 10 ml यानी 10 मिलीलीटर जल की आवश्यकता होती है, यानी कि बहुत कम होती है। तो कौन कौन से एनिमल है जो यूरिक एसिड बॉडी से बाहर एक्सक्रीट करते हैं, तो याद रखना एक तो बर्ड्स यानी पक्षी वगैरह हो गए, रेप्टाइल्स वगैरह आपको याद रखना, इंसेक्ट जो कीट होते हैं वो आपको याद रखना है, साथ ही साथ जो लैंड स्नेल्स होते हैं, ठीक है ना, लैंड स्नेल्स को अपन हिंदी में बोलते हैं स्थलीय घोंघे, ठीक है। तो ये एक तरह का क्या होता है भैया, ये आपको पता है मोलस्क का कहीं मेंबर है, तो ये भी क्या एक्सक्रीट करते हैं बच्चों, यूरिक एसिड एक्सक्रीट करते हैं। तो क्लियर हो गया इतना सा, ठीक है। ये नॉर्मली आपको याद रखना है। इनके एग्जाम्पल बच्चों बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल आपको ammonia, urea and uric acid जो एक्सक्रीट करने वाले एनिमल्स होते हैं उनके एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं। इतना क्लियर हो गया बच्चों, ओके। अब बात करेंगे अपन लोग कुछ एक्सक्रेटरी जो कुछ एक्सक्रेटरी ऑर्गन की बात करते हैं आप लोग। एक्सक्रेटरी ऑर्गन अलग अलग एनिमल्स के अंदर एक्सक्रेटरी ऑर्गन भी आप लोगों को पता है अलग अलग होते हैं। तो मैं नॉर्मली आपको बताता हूँ, अगर कोई ऐसे एनिमल होते हैं जो जनरल बॉडी सरफेस के थ्रू एक्सक्रेशन करते हैं, जैसे प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, निडेरिया वगैरह, सिलेंट्रेटा जो होता है, वो अपने जनरल बॉडी सरफेस के थ्रू एक्सक्रीशन करते हैं, इसके अंदर मेंशन नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट अपन लोग बात करते हैं फ्लेम सेल के थ्रू। जो फ्लेम सेल होती है, ज्वाला कोशिका अपन इसको बोलते हैं, फ्लेम सेल बोल दो या फिर प्रोटोनेफ्रीडिया, दो टर्म्स आपको याद रखना, दोनों इसके अंदर मेंशन किया गया। प्रोटोनेफ्रीडिया बोल दो या फिर फ्लेम सेल बोल दो, ज्वाला कोशिका बोल दो। तो ये जो एक्सक्रेटरी ऑर्गन होता है वो किन के अंदर प्रेजेंट होता है, जो प्लेटीहेलमिन्थीज होते हैं उनके अंदर ये एक्सक्रेटरी ऑर्गन प्रेजेंट होता है, आपको ये याद रखना। तो प्रोटोनेफ्रीडिया होते हैं वो प्राइमरी रूप से आयनों व द्रव के आयतन नियमन हेतु परासरण नियमन से संबंधित होता है। तो और ऑब्वियस ये बात है, ये ऑस्मो रेगुलेशन के लिए भी वर्क करती हैं, ठीक है ना। जैसे अपनी बॉडी भी तो क्या करती है, ऑस्मो रेगुलेशन के लिए वर्क करती है, ठीक है ना। आयन आयनों को बैलेंस करके रखती है, वाटर का जो लेवल होता है वो भी मेंटेन करके रखती है। तो वो कौन करती है, अपनी किडनी ही तो करती है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं केचुआ, यानी केचुआ जो होता है वो उनके अंदर कौन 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 सा एक्सक्रेटरी ऑर्गन प्रेजेंट होता है। तो केचुए के अंदर जो होता है वो वृक्कक होता है, जिसको अपन लोग क्या बोलते हैं, नेफ्रीडिया बोलते हैं। बच्चों आपको याद रखना, नेफ्रीडिया जो होते हैं वो एनालिडा के अंदर आता है और एनालिडा का जो एग्जाम्पल है वो केचुआ दे रखा है, ठीक है। तो आपको याद रखना है मोस्टली केचुआ व अन्य एनालिड जो होते हैं उनके अंदर नेफ्रीडिया प्रेजेंट होता है, याद रखना इस चीज़ को। नेफ्रीडिया जो होता है वो एक्सक्रेटरी ऑर्गन होता है। देन आप लोग बात करते हैं इसी के अंदर कॉकरोच यानी तिलचट्टे की बात करते हैं। तो कॉकरोच जो होता है वो किसका एग्जाम्पल होता है, वो होता है ऑर्थोपोडा का एग्जाम्पल होता है। तो ऑर्थोपोडा के जितने भी मेंबर होते हैं उनके अंदर मेलपीजियन ट्यूबुल्स प्रेजेंट होती है। क्या मेलपीजियन ट्यूबुल्स? तो ऑर्थोपोडा के अंदर मोस्ट ऑफ क्या आते हैं, कीट आते हैं भैया। आपको पता सबसे बड़ा फाइलम होता है ऑर्थोपोडा, और इसके अंदर कीट बहुत सारे आते हैं और कीटों के अंदर क्या प्रेजेंट है, मेलपीजियन ट्यूबुल्स प्रेजेंट है, जो कि एक्सक्रेटरी ऑर्गन होता है। देन अपन लोग बात करते हैं ग्रीन ग्लैंड, ठीक है। तो जो ग्रीन ग्लैंड होती है, ठीक है, जैसे कि इसके अंदर हरित ग्रंथि हिंदी में बोल रखा है, ग्रीन ग्लैंड बोल दो या फिर एंटीनल ग्लैंड बोल दो, ये किनके अंदर प्रेजेंट होता है, ये जो क्रस्टेशिया होता है, ठीक है। क्रस्टेशिया के अंदर कौन कौन आते हैं, लाइक प्रॉन हो गया, झींगा आ गया, केकड़ा वगैरह आ गया। तो इनके अंदर जो ग्रीन ग्लैंड होती है वो एज ए एक्सक्रेटरी ऑर्गन के थ्रू बिहेव करती है। तो इनके अंदर जो एक्सक्रेटरी ऑर्गन होता है वो क्या होता है, ग्रीन ग्लैंड होता है। इनके इनके अंदर जो क्रस्टेशियन होता है जिसके अंदर प्रॉन, झींगा मछली हो गया, केकड़े वगैरह हो गया, इनके अंदर ये प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको याद रखना है। इसके अंदर तो इतने कुछ एग्जांपल नहीं दिए हैं, और भी होता है लाइक ऑर्गन ऑफ बोजिनस हो गया, जिसको अपन कैबर ग्लैंड बोलते हैं, वो मोलस्का के अंदर प्रेजेंट होते हैं बच्चों, ठीक है ना। तो ये और नेफ्रीडिया की बात करते हैं एनालिड्स के अंदर होता है। तो ये सारी बातें अपन को याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट अपन लोग बात करते हैं ह्यूमन बीइंग की बात करें तो ह्यूमन बीइंग के अंदर जो एक्सक्रेटरी ऑर्गन होता है, एक्सक्रेटरी सिस्टम होता है, उसकी अपन लोग बात करते हैं। तो अपनी बॉडी के अंदर जो सिस्टम होता है तो उसके अंदर क्या क्या प्रेजेंट है अपनी बॉडी के अंदर, एक जोड़ी तो क्या है तो ये बच्चों किडनीज होती है, और एक जोड़ी क्या होती है, यूरेटर प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये क्या है, किडनी प्रेजेंट है, वन पेयर है, ये यूरेटर प्रेजेंट है, दो, दो अपन को ट्यूबलाइट स्ट्रक्चर दिख रही है, और ये सिंगल क्या है, यूरिनरी ब्लैडर होता है, और साथ ही साथ सिंगल क्या है, यूरेथ्रा होता है। तो ये आपको याद रखना है। अपनी जो किडनीज की बात करें तो वो सेम के बीज की आकृति की होती है, जिनका कलर कैसा होता है, लाल भूरा कलर का होता है, ठीक है। तो भूरे लाल रंग की अपनी किडनीज होती है, और ये कहाँ पर प्रेजेंट होती है, सिचुएटेड कहाँ होती है, तो बच्चों ये आपको याद रखना है।
तो ये अपन को याद रखना, लास्ट थोरेसिक, याद रखना क्या, लास्ट थोरेसिक से लेकर थर्ड लंबर जो वर्टिब्री होती है वहां पर ये सिचुएटेड होती है। इतना क्लियर हो गया, ओके। अगर अपन एडल्ट ह्यूमन बीइंग की बात करते हैं तो किडनी की जो लंबाई होती है वो 10 से 12 सेंटीमीटर होती है, चौड़ाई 5 से 7 सेंटीमीटर होती है और मोटाई कितनी होती है, 2 से 3 सेंटीमीटर होती है। और इसका वेट अगर माने तो 120 से 170 ग्राम होता है। नॉर्मली अपन इसको अगर एवरेज निकालते तो 140 ग्राम की अपनी ये किडनी होती है, ठीक है ना। एक इसका जो इनर वाला जो पार्ट होता है, जो भीतर वाला जो पार्ट होता है, इनर वाला, वो कैसा होता है ये याद रखना, ये कैसा होता है, कॉनकेव होता है, और बाहर वाला कैसा होता है बच्चों, ये कॉन्वेक्स साइड होता है। तो ये अवतल है इनर वाला। तो अवतल सतह के अंदर एक खांच प्रेजेंट, इसको अपन लोग क्या बोलते हैं बच्चों, हाइलम बोलते हैं। इसी हाइलम से देखो यूरेटर निकल रहा है, इसी से ब्लड वेसल्स, तंत्रिका वगैरह इसी से गुजरती रहती है। तो ये आपको याद रखना, हाइलम वाले पोर्शन से ही ये सारी चीज़ें निकलती है, लाइक यूरिनरी यूरेटर हो गया, ठीक है, ब्लड वेसल्स हो गया, तंत्रिकाएं वगैरह हो गई, तो इसी के हाइलम के थ्रू क्या करती है, प्रवेश करती है। इतना क्लियर हो गया। जब इसके अंदर जाएंगे तो आपको यहाँ पर दो कीप लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलती है। क्या ये कीप लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलती है, जो कि बड़ी कीप लाइक स्ट्रक्चर होती है। इसको अपन लोग क्या बोलते हैं बच्चों, पेल्विस। ये आपको याद रखना है, इसको क्या बोलते हैं अपन लोग, पेल्विस बोलते हैं, ठीक है बच्चों, ओके। पेल्विस के बाद आता है बच्चों कैलिक्स। तो यहाँ पर आपको मैं किडनीज के स्ट्रक्चर के अंदर अच्छे से दिखा देता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा, ध्यान से देखना। ये जो पोर्शन होता है इसको अपन लोग क्या बोलते हैं, हाइलम बोलते हैं। और हाइलम के वाले पोर्शन से आपको पता है क्या क्या एंटर होता है, यूरेटर वगैरह हो गया, यूरिनरी यूरेटर वगैरह हो गया, ब्लड वेसल्स वगैरह हो गए एंड तंत्रिकाएं वगैरह यहीं से एंटर होती है। तो बच्चों आपको याद रखना है कि जैसे ही ये हाइलम के आगे जो आपको फ्लास्क लाइक स्ट्रक्चर दिख रही है, बड़ी वाली जो फ्लास्क जो फ्लास्क लाइक स्ट्रक्चर दिख रही है बड़ी वाली, इसको अपन लोग क्या बोलते हैं बच्चों, इसको अपन लोग बोलते हैं पेल्विस। क्या बोलते हैं इसको अपन लोग, पेल्विस, या फिर रिनल पेल्विस भी अपन इसको बोलते हैं, यानी कि वृक्क पेल्विस अपन इसको बोलते हैं। यहाँ से आप देखना, यहाँ से देखो दो ब्रांच निकल रही है, एक तो इधर निकल रही है, ठीक है, और एक ब्रांच इधर निकल रही है, दो ब्रांच निकल रही है ना। इसको अपन लोग बोलते हैं मेजर कैलिक्स। क्या बोलते हैं इसको अपन लोग बच्चों, मेजर कैलिक्स। तो ये होते हैं मेजर कैलिक्स, ठीक है ना, मेजर कैलिक्स होता है। वही बात करें आगे जाकर ये छोटी छोटी ब्रांचेज में कन्वर्ट हो रही है, इनको अपन लोग बोलते हैं माइनर कैलिक्स, ठीक है ना। तो इनको अपन लोग क्या बोलते हैं बच्चों, माइनर कैलिक्स, ठीक है। तो major calyx and minor calyx याद रखना इस चीज को, सीक्वेंस अपन को याद रखना है, ठीक है। जैसे यहाँ पर आपको पता है यूरिन आता है, ठीक, तो यहाँ से जैसे आप यूरिन आता है, ठीक है, यहाँ से जैसे यूरिन आता है तो वो पहले कहाँ पे आता है, माइनर कैलिक्स में आता है, उसके बाद मेजर कैलिक्स में आता है, उसके बाद रिनल पेल्विस में आता है, रिनल पेल्विस से कहाँ जाता है बच्चों, फिर ये यूरेटर के अंदर जाता है। तो ये कंप्लीट सीक्वेंस आप लोगों को आना आना ही चाहिए, ठीक है। तो आगे अपन लोग बात कर लेते हैं, इसके अंदर ये वाला हो गया था, ये वाला अपन ने देख लिया था। नेक्स्ट अपन लोग बात करते हैं इसके अंदर, हाँ, किडनीज के दो पार्ट होते हैं, ठीक है। जो आउटर वाला पार्ट होता है, आउटर वाला जो बाहर वाला पार्ट अपन को देखने को मिल रहा है उसको अपन लोग क्या बोलते हैं, कॉर्टेक्स बोलते हैं। अंदर वाले को अपन क्या बोलते हैं, मेडुला बोलते हैं, ठीक है। तो आउटर वाला क्या होता है, कॉर्टेक्स, और बीच अंदर वाला क्या होता है, मेडुला होता है, ठीक है। अब जो मेडुला होता है उसके अंदर आपको पिरामिड नुमा कुछ स्ट्रक्चर देखने को मिल रही है, जो पिरामिड्स देखने को मिल रही है, इनको अपन लोग क्या बोलते हैं, रीनल पिरामिड्स बोलते हैं, ठीक है ना, रीनल पिरामिड्स बोलते हैं। ये 10 से 13 पिरामिड्स होते हैं, ठीक है, मोस्ट ऑफ।
ये कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, तो पहले तो अपन को ये याद रखना है जो मेडुला वाला पार्ट होता है यहाँ पर ये प्रेजेंट होते हैं। उसी के साथ साथ मैं आपको बात बताता हूँ, इनके बीच के अंदर ध्यान समझना, दो पैरामिड्स के बीच में कुछ फुला हुआ स्ट्रक्चर अपन को देखने को मिल रहा है। दो पैरामिड्स के बीच के अंदर जो स्पेस जो ये फुला हुआ पार्ट अपन को देखने को मिल रहा है, इसको अपन लोग क्या बोलते हैं, कॉलम ऑफ बर्तिनी। तो ये आपको याद रखना है क्या, ये क्या है बच्चों, कॉलम ऑफ बर्तिनी है। एक चीज़ मैं आपको कहना चाहूँगा कि हर एक किडनीज के अंदर, हर एक किडनी के अंदर 10 लाख नेफ्रॉन होते हैं। नेफ्रॉन मैंने आपको बता दिया, ये फंक्शनल यूनिट होती है अपनी किडनीज की। तो यानी कितने होता है, 1 मिलियन, ठीक है, याद रखना 1 मिलियन नेफ्रॉन प्रेजेंट होते हैं ईच किडनी, हर एक किडनी के अंदर, जो कि फंक्शनल यूनिट होती है अपनी किडनीज की, ठीक है। अब अगर अपन लोग नेफ्रॉन की बात करें तो नेफ्रॉन की बात करें तो इसके अंदर दो पार्ट होते हैं, एक तो होता है मेलपीजियन बॉडी इसको बोलते हैं, या फिर रीनल कार्पल्स भी अपन इसको बोलते हैं। सेकंड थिंग आता है क्या, जो ट्यूबुलर वाला पार्ट होता है, ठीक है, जो रीनल ट्यूबुल्स वाला पार्ट होता है वो। तो जो इसके अंदर दे रखा है ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस नहीं करके इसके अंदर आना चाहिए मेलपीजियन बॉडी, या फिर हो सकता है रीनल कार्पल्स इसके अंदर आना चाहिए। आपको पता है मेलपीजियन बॉडी होता है उसके अंदर दो चीज़ें आता है, कौन कौन सा, एक तो बामन कैप्सूल आता है और दूसरा आता है ग्लोमेरुलस आता है, ठीक है। तो इसने तो डायरेक्टली यही लिख दिया है, यहाँ पर बामन कैप्सूल भी आना चाहिए था इसके साथ में। देन अपन लोग बात करते हैं जो रीनल ट्यूबुल्स होती है उसके अंदर क्या क्या आता है, तो उसके अंदर PCT, DCT, loop of Henle और आता है कनेक्टिव डक्ट आता है, ठीक है। तो जो नेफ्रॉन होते हैं मोस्टली उसके दो भाग होते हैं। अब बात करते हैं नेफ्रॉन के जो बॉमन कैप्सूल होता है, वहाँ पर आपको पता है जो ब्लड लेकर आती है वो कौन लेकर आती है, एफरेंट आर्टेरियोल लेके आती है। उसके बाद क्या बनता है, यहाँ पर ग्लोमेरुलर गुच्छ बनता है, ठीक है ना, ग्लोमेरुलस कैपिलरीज का गुच्छा बन जाता है, जो कि यहाँ से तो फिल्टर होके आता है बच्चों, ठीक है, बॉमन कैप्सूल की कैविटी के अंदर यहीं से तो फिल्टर होता है प्लाज्मा। देन अपन लोग बात करते हैं एफरेंट्स के बाद में आता है ईफ्रेंट आर्टेरियोल, ठीक है ना। तो एफरेंट आर्टेरियोल का जो डायमीटर होता है वो लार्ज होता है, बड़ा होता है, और ईफ्रेंट आर्टेरियोल का जो डायमीटर होता है वो कम होता है, ठीक है ना। तो क्लियर सी बात है, यहाँ से आपको पता है ब्लड लेके आता है और फिर क्या करता है, ईफ्रेंट आर्टेरियोल ब्लड को लेके जाता है। ये डायग्राम की आपको जो लेबलिंग होता है वो अच्छे से आपको देखना है, ठीक है। वृक्क नलिका जो होती है वो दोहरी झिल्ली युक्त प्यालीनुमा बॉमन कैप्सूल से स्टार्ट होती है, जिसके अंदर क्या भरा होता है, ग्लोमेरुलर गुच्छ भरा होता है, ग्लोमेरुलस भरा होता है, ठीक है। अब ग्लोमेरुलस के अंदर बॉमन कैप्सूल भी होता है, तो ये दोनों मिलकर इनको अपन लोग क्या बोलते हैं, मेलपीजियन बॉडी, जैसे मैंने आपको अभी बताया, या तो मेलपीजियन बॉडी बोल दो या फिर रीनल कॉर्पल्सेस बोल दो, ठीक है। तो दोनों टर्म्स अपन लोग यूज कर सकते हैं, या तो मेलपीजियन बॉडी या फिर रीनल कॉर्पल्सेस। तो ये डायग्राम जो आप देख रहे हो ये किसका है, ये मेलपीजियन बॉडी का ही है या फिर रीनल कॉर्पल्स का ही है। तो इसके अंदर क्या क्या आता है, ये वाला पोर्शन आ गया, कौन कौन सा, ग्लोमेरुलस वाला पोर्शन आ गया, ठीक है। और जो ये वाला पोर्शन है ये क्या है, बॉमन कैप्सूल। तो इसके अंदर दो कंपोनेंट आ गए, दो भाग आ गए, कौन कौन सा, एक तो ग्लोमेरुलस वाला और दूसरा मेल बॉमन कैप्सूल वाला, ठीक है। तो एक तो ग्लोमेरुलस वाला आ गया, दूसरा बॉमन कैप्सूल वाला आ गया। अब बॉमन कैप्सूल के अंदर आपको पता है, बॉमन कैप्सूल से फिर आता है पीसीटी वाला पार्ट आता है, उसके बाद आता है loop of Henle. Loop of Henle के अंदर दो भुजा होती है, एक तो डिसेंडिंग और एक आता है असेंडिंग भुजा होती है। देन आता है डीसीटी वाला पार्ट, डीसीटी वाला पार्ट के बाद क्या आता है, कनेक्टिव डक्ट आता है, जिसके अंदर क्या होता है, यूरिन कलेक्ट होता है।
अब हम लोग बात करते हैं अनेक वृक्काणु की डीसीटी, यानी जो बहुत सारे नेफ्रॉन की डीसीटी मिलकर क्या बनाती है, कनेक्टिव डक्ट के अंदर खुल जाती है, जो कि क्या करती है आगे जाके पहले आता है माइनर कैलिक्स, उसके बाद मेजर कैलिक्स के अंदर जाता है, फिर पेल्विस में जाता है, फिर कहाँ पे जाता है, ये यूरेटर के अंदर जाता है। तो मोस्टली ये प्रोसेस कंटिन्यूअसली होती रहती है। अब नेफ्रॉन के कौन कौन से पार्ट ऐसे, कौन कौन से भाग ऐसे हैं जो कॉर्टेक्स वाले भाग में उपस्थित होते हैं। तो नेफ्रॉन के कौन कौन से पार्ट है जो कॉर्टेक्स वाले भाग में उपस्थित होते हैं, तो याद रखना एक तो आपको जो मेलपीजियन बॉडी दिख रही है, जो रेनल कॉर्पस दिख रही है, वो वाला पार्ट हो गया, दूसरा पीसीटी वाला पार्ट हो गया, तीसरा डीसीटी वाला पार्ट हो गया। तो ये पार्ट्स जो होते हैं, ये जो भाग होते हैं नेफ्रॉन के, कहाँ पे होते हैं, ये होते हैं वलकुट भाग, वलकुट यानी कि कॉर्टेक्स वाले भाग में होता है। वही अगर बात करें लूप ऑफ हेनले जो होता है वो मेडुला में स्थित होता है, ठीक है। तो लूप ऑफ हेनले कहाँ होता है बच्चों, मेडुला के अंदर स्थित होता है। अब बात करते हैं टाइप ऑफ नेफ्रॉन। तो नेफ्रॉन के प्रकार की बात करते हैं। तो नेफ्रॉन दो प्रकार के होते हैं अपनी बॉडी के अंदर, एक तो कॉर्टिकल नेफ्रॉन होते हैं जिसको अपन लोग क्या बोलते हैं, वलकुटीय नेफ्रॉन बोलते हैं। दूसरा आता है जस्ट्रा मेडुलरी नेफ्रॉन, ठीक है। दूसरा कौन सा आता है, जस्ट्रा मेडुलरी नेफ्रॉन। अब बात करते हैं वन बाय वन। तो जो कॉर्टिकल नेफ्रॉन होते हैं वो अपनी बॉडी के अंदर बहुत बहुत ज़्यादा होते हैं, यानी कि जो 80 से लेकर 85 परसेंट जो नेफ्रॉन होते हैं वो कॉर्टिकल नेफ्रॉन ही होते हैं। इनकी खास बात क्या है, इनके अंदर लूप ऑफ हेनले बहुत ही छोटा होता है। याद रखना क्या होता है, लूप ऑफ हेनले बहुत ही छोटा होता है और ये कहाँ पर प्रेजेंट होता है, ये कॉर्टेक्स वाले पार्ट में ही होता है। तो लूप का केवल जो बेस वाला पार्ट होता है, जो आधार वाला पार्ट होता है, वही कहाँ पे आता है, मेडुला के अंदर आता है, ठीक है। साथ ही साथ बात करें तो इसमें केवल पेरीट्यूबुलर जो कैपिलरीज होती हैं वो प्रेजेंट होती है, वासा रेक्टा इसके अंदर एब्सेंट या फिर अल्प विकसित होता है। तो ये सारी बातें अपन को कॉर्टिकल नेफ्रॉन के लिए याद रखनी है। वहीं अगर बात करें जस्ट्रा मेडुलरी नेफ्रॉन की बात करें तो ये 10 से 15 परसेंट होते हैं या 15 से 20 परसेंट मान लो, ठीक है। ये कितने होते हैं, 15 से 20 परसेंट जो नेफ्रॉन होते हैं वो कौन से होते हैं, जस्ट्रा मेडुलरी नेफ्रॉन होते हैं। इनकी खास बात क्या होती है, इनके अंदर जो बॉमन कैप्सूल होते हैं वो तो कॉर्टेक्स के अंदर होते हैं। वहीं अगर बात करिए लूप ऑफ हेनले जो होते हैं वो कहाँ पे आ जाते हैं बच्चों, इसके अंदर मेडुला वाले पार्ट के अंदर आ जाते हैं, यानी कि इनका जो लूप ऑफ हेनले होता है वो लंबा होता है, ये आपको याद रखना। वहीं अगर बात करें वासा रेक्टा की तो इनके अंदर वासा रेक्टा भी प्रेजेंट होते हैं बच्चों, क्या है इसके अंदर वासा रेक्टा भी प्रेजेंट होते हैं। तो इस तरह के जो नेफ्रॉन होते हैं उनको अपन लोग क्या बोलते हैं, जस्ट्रा मेडुलरी नेफ्रॉन बोलते हैं। इनमें ही याद रखना बच्चों, इनमें ही जस्ट्रा ग्लोमेरुलर अपरेटस पाया जाता है। इनके अंदर ही जो जेजे अपरेटस होता है बच्चों, जस्ट्रा ग्लोमेरुलर अपरेटस जो होता है वो इन्हीं के अंदर प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट अपन लोग को इसने बता रखा कि जो पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज होती है वो कहाँ से निकलती है। मोस्टली आपको पता है इफ्रेंट आर्टियोल आगे जाके क्या करती है, जो लूप ऑफ हेनले होता है उसके चारों तरफ घूम के वापस से आती है, तो वो क्या बनाती है, पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज का निर्माण करती है, ठीक है। अब ये पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज को ही अपन लोग क्या बोलते हैं, वासा रेक्टा बोलते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं, वासा रेक्टा, जो कि यू शेप की होती है, ठीक है। कैसी होती है वो, यू शेप की होती है। इसने दे रखा है, देखो ध्यान से समझना, जो मैंने पहले बोला था वही चीज़ इसने नोट कर रखा है। अभी जो कॉर्टिकल नेफ्रॉन होते हैं उसके अंदर वासा रेक्टा या तो अनुपस्थित होता है या फिर अल्प विकसित होता है, यानी अपहासित होता है।
क्लियर हो गया इतना सा? ओके, अब बात करते हैं यूरिन फॉर्मेशन की बात करें तो इसकी जो तीन प्रोसेस होती है वो मेन प्रोसेस होती है, कौन कौन सी? पहला अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, दूसरा जो होता है वो सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन, थर्ड होता है वो, ठीक है, सिक्रेशन। तो थर्ड कौन सा है? सिक्रेशन होता है। तो फर्स्ट अल्ट्रा फिल्ट्रेशन हो गया, सेकंड कौन सा हो गया बच्चा? सेकंड हो गया सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन हो गया, और थर्ड क्या हो गया? सिक्रेशन हो गया। तो तीन इसकी मेजर प्रोसेस होती है, तीन इसके मेजर चरण यानी मुख्य चरण होते हैं, तीन इसकी क्या होती है? मुख्य प्रक्रिया होती है। तो यूरिन फॉर्मेशन के अंदर जो फर्स्ट स्टेप होती है वो कौन सी होती है? ग्लोमेरुलस के थ्रू ब्लड का फिल्ट्रेशन होना होता है, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप कौन सी होती है? जो ग्लोमेरुलस होता है वहाँ से ब्लड फिल्टर होता है। ब्लड तो फिल्टर होगा ही होगा। देखो ब्लड के अंदर से कौन कौन से कंपोनेंट है जो फिल्टर होते हैं, मेन बात तो ये है, ठीक है। तो ब्लड के अंदर जो फिल्टर होने वाला पार्ट होता है वो कौन कौन सा होता है, तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ बच्चों, ठीक है। उसको अपन लोग क्या बोलते हैं? ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं उसको अपन लोग बच्चों? ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बोलते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर क्या क्या चीज़ आती है बच्चों, ध्यान से समझना। इसके अंदर आती है प्लाज्मा के अंदर से, प्लाज्मा के अंदर से आप बस उसकी प्रोटीन्स को बाहर निकाल दो। क्या निकालना है? प्रोटीन्स को बाहर निकाल दो। बाकी जो बचा हुआ पार्ट होता है प्लाज्मा को वो सभी छन जाता है, ठीक है। मतलब प्लाज्मा से केवल प्रोटीन नहीं छनती है, बाकी जितना भी कंपोनेंट है वो सारा छन के कहाँ पे आ जाता है? बॉमन कैप्सूल की ल्यूमेन यानी कैविटी के अंदर आ जाता है, ठीक है। इसी के साथ साथ जैसे कि मैंने अभी आपको बताया प्लाज्मा, तो प्लाज्मा कौन सा पार्ट होता है? पचपन परसेंट पार्ट होता है ना ब्लड का, बाकी फोर्टी फाइव परसेंट क्या होता है? फॉर्म्ड एलिमेंट यानी आरबीसी, डब्ल्यूसी, प्लेटलेट्स, तो ये भी नहीं छनती है बच्चों, ठीक है। फॉर्म्ड एलिमेंट जो संगठित पदार्थ होते हैं like RBC, WBC and platelets, ये भी नहीं छनती है, ठीक है। तो ये आरबीसी, डब्ल्यूसी, प्लेटलेट्स हो गया, साथ में इसके अंदर प्रोटीन्स और ऐड कर दो जो प्लाज्मा प्रोटीन होती है। ये चारों कंपोनेंट नहीं छनते, बाकी जो बचा हुआ भाग होता है ब्लड का वो छन जाता है। उसी को अपन लोग क्या बोलते हैं बच्चों? उसी को अपन बोलते हैं ग्लोमेरुलर निस्यंद बोलते हैं, ठीक है ना। तो याद रखना क्या बोलते हैं उसको अपन लोग? ग्लोमेरुलर निस्यंद बोलते हैं या फिर ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बोलते हैं, ठीक है। तो ये फर्स्ट स्टेप होता है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट का। इसके अंदर देखो खास बात क्या है, देखो ध्यान समझना, किडनीज के थ्रू हर एक मिनट के अंदर लगभग ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल ब्लड छन जाता है। कितना? एक मिनट में लगभग ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल ब्लड छन जाता है। आपको मैं बता दूं जो कार्डियक आउटपुट होता है, कार्डियक आउटपुट क्या बोलते हैं अपन लोग, एक मिनट के अंदर वेंट्रिकल से कितना ब्लड निकला, ऑब्वियस सी बात है लगभग पाँच लीटर अपन मानते हैं, तो पाँच लीटर अपन लोग मानते हैं, और ये कितना हो रहा है एक मिनट में ग्यारह सौ से बारह सौ, लगभग एक बट्टा पाँच भाग तो छन रहा है, सीधी सी बात है। तो ब्लड का कितना एक मिनट में लगभग एक बट्टा पाँच भाग छन रहा है, तो आपको ये भी याद रखना है, ठीक है। अब ये जो फिल्ट्रेशन होता है, अब ये जो फिल्टर होने वाला प्रोसेस होती है, ठीक है, तो यहाँ पर एक मेम्ब्रेन के थ्रू ये फिल्टर होता है, उसको बोलते हैं फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन। क्या बोलते हैं उसको अपन लोग बच्चों? फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन बोलते हैं। इसके अंदर तीन परत होती है, कौन कौन सी आती है? पहली जो परत होती है वो है ग्लोमेरुलस केशिकाओं की एंडोथीलियम। पहली जो परत होती है वो क्या होती है? ग्लोमेरुलस केशिकाओं की एंडोथीलियम होगी, ठीक है ना। कैपिलरीज की कौन सी? एंडोथीलियम। ये लगभग 50 कैपिलरीज होती है, ये भी आप याद रख सकते हो। सेकंड आता है बॉमन कैप्सूल की इनर वॉल, याद रखना। सेकंड क्या होता है? बॉमन कैप्सूल की क्या होती है? इनर वॉल होती है। इसके अंदर आपको पता है पोडोसाइट सेल प्रेजेंट होती है बच्चों। कौन सी सेल? पोडोसाइट सेल। और इनके बीच में हॉल प्रेजेंट होता है, छिद्र प्रेजेंट होता है। इन छिद्रों को अपन लोग फेनेस्ट्रे बोलते हैं, स्लिट पर अपन लोग बोलते हैं, ठीक है। थर्ड आता है इन दोनों के बीच में प्रेजेंट बेसमेंट मेम्ब्रेन, ठीक है। दोनों परतों के बीच में प्रेजेंट कौन सी? बेसमेंट मेम्ब्रेन। ये इंटरस्टिशियल कनेक्टिव टिश्यू की बनी होती है बच्चों, ये भी आप याद रख सकते हो। क्लियर हो गया इतना। तो ये तीन मेम्ब्रेन होती है जहां से ये प्लाज्मा फिल्टर होती है। देखो बॉमन कैप्सूल की जो उपकला सेल होती है वहाँ पे कौन सी सेल अपन को देखने को मिलेगी? पोडोसाइट सेल। इनके बीच में जो छिद्र होते हैं उनको अपन लोग फेनेस्ट्रे बोलते हैं, जिनको अपन लोग स्लिट पोर बोलते हैं, ठीक है। तो यही के कारण, ये छिद्रों के कारण क्या होती है, बहुत अच्छी तरह से प्लाज्मा छन जाता है, बहुत अच्छी तरह से प्लाज्मा होती है वो छन जाता है। तो प्लाज्मा प्रोटीन तो नहीं छनेगी, लेकिन जो बचा हुआ भाग होता है प्लाज्मा का वो छनकर कहाँ पे आ जाता है? बॉमन कैप्सूल की कैविटी के अंदर इकट्ठा हो जाता है। इसी प्रोसेस को अपन लोग क्या बोलते हैं? अल्ट्रा फिल्ट्रेशन बोलते हैं, परानिषंदन बोलते हैं, ठीक है। तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन कितना होता है? तो 125 ml होता है एक मिनट के अंदर दोनों किडनी से बच्चों, याद रखना क्या, दोनों किडनी से जो जीएफआर होता है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट रेट होती है वो कितनी होती है? 125 ml होती है। दोनों किडनी से एक मिनट के अंदर इतना छन जाता तो ऑब्वियस सी बात है बच्चों एक दिन में कितना हो जाएगा? 180 लीटर। तो अगर अपन लोग 180 लीटर एक दिन में बॉडी से बाहर रिलीज करें तो अपन तो एक दिन भी सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। इसीलिए क्या करता है, जो सेकेंड स्टेप होती है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। मैक्सिमम जो कंपोनेंट होते हैं, मैक्सिमम जो पार्ट होता है इस फिल्टर का, वो वापस से बॉडी रीअब्जॉर्ब कर ली जाती है, ठीक है ना। तो वापस से क्या होता है, बॉडी द्वारा रीअब्जॉर्ब कर ली जाती है। अब बच्चों जीएफआर को मेंटेन करने के लिए कुछ प्रोसेस अपनी बॉडी के अंदर प्रेजेंट होती है, उसको अपन लोग क्या बोलते हैं? ग्लो जस्ट्रा ग्लोमेरुलर कॉम्प्लेक्स, या फिर उसको बोलते हैं जस्ट्रा ग्लोमेरुलस अपरेटस, ठीक है। तो क्या बोलते हैं? जेजी अपरेटस बोलते हैं, या फिर जस्ट्रा ग्लो जस्ट्रा ग्लोमेरुलर अपरेटस हम इसको बोलते हैं। तो कौन कौन सी सेल इसके अंदर होती है? एक तो आपको याद रखना मैकुला डेंसा सेल, जो कि डीसीटी की सेल होती है, याद रखना। यहाँ पे तो दे भी रखा है लेकिन नाम नहीं लिखा इसने, ठीक है। दूरस्थ संवलित नलिका की केशिकाओं के रूपांतरण से बनती है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सी सेल आपको याद रखना है, कौन सी? मैकुला डेंसा सेल जो होती है वो डीसीटी की वे कोशिकाएं होती है जो अभिवाही और अपवाही एफरेंट और इफरेंट आर्ट्रियोल की दीवार के कांटेक्ट में आती है, उनको अपन लोग क्या बोलते हैं? मैकुला डेंसा बोलते हैं। वही अगर बात करते हैं जेजी सेल, ठीक है। तो जेजी सेल की अपन लोग बात करें तो एफरेंट इफरेंट की जो आर्ट्रियोल्स होती है, एफरेंट इफरेंट आर्ट्रियोल्स होती है, उन्हीं की वो सेल होती है जो डीसीटी की ओर टच रहती है, डीसीटी की ओर स्थित रहती है, वही रूपांतरित हो जाती है और जेजी सेल का निर्माण करती है। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है बच्चों। अब ये कब एक्टिव होता है, ठीक है। तो ये जो एपरेटस होता है जेजी एपरेटस कब एक्टिव होता है? जब फिल्ट्रेशन रेट जो होती है वो गिर जाती है। तो फिल्ट्रेशन रेट गिर जाएगी तो आपको पता है यहाँ से जो जेजी सेल होता है वो रेनिन को स्राव करती है। किसका स्राव करती है? वो रेनिन हार्मोन का स्राव करती है।
अब यहाँ से रेनिन हार्मोन जब रिलीज होता है, याद रखना जब रेनिन हार्मोन रिलीज होगा तो ये क्या करेगा, तो रेनिन को आपको जो फंक्शन होता है वो याद रखना, रेनिन का मेन फंक्शन क्या होता है, रेनिन मुख्यतः जेजी जो सेल होती है वहां से स्रावित होते हैं और परानिस्यंदन को फास्ट कर देता है, अल्ट्राफिल्ट्रेशन को फास्ट कर देता है। यहाँ पर एक हार्मोन और रिलीज होता है जिसको अपन इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन बोलते हैं, वो आरबीसी के निर्माण के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, लेकिन इतना कुछ इसमें नहीं दे रखा तो अपन को नॉर्मली ये याद रखना, रेनिन वाला याद रखना बच्चों क्या करता है, अल्ट्राफिल्ट्रेशन को ये बढ़ा देता है। अब बात करते हैं देखो एक दिन के अंदर जो जीएफआर होती है वो कितना होता है, 180 लीटर एक दिन के अंदर होता है। तो अपन बॉडी से 180 लीटर थोड़ा निकालते हैं, नहीं, अपन तो डेढ़ लीटर, एक से डेढ़ लीटर के, एक से डेढ़ लीटर ही यूरिन बॉडी से पास आउट करते हैं। तो मोस्टली जो बचा हुआ 99% पार्ट होता है, जो ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन होता है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट होता है, वो 99% वापस से रीअब्जॉर्ब कर लिया जाता है। तो सेकंड स्टेप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज भैया अपन तो एक दिन भी सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। अभी जो अब्जॉर्प्शन होता है वो दो मैकेनिज्म के थ्रू होता है, दो क्रियाविधि के थ्रू होता है। हो सकता है वो एक्टिव रीअब्जॉर्प्शन हो या फिर हो सकता है वो पैसिवली रीअब्जॉर्प्शन हो। अब कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं जो एक्टिव रीअब्जॉर्ब किया जाते हैं, यानी जिनको एब्जॉर्ब करने के लिए एनर्जी की रिक्वायर्ड होती है, और कौन कौन से कंपोनेंट ऐसे होते हैं जिनको एब्जॉर्ब करने के लिए किसी भी प्रकार की एनर्जी की आवश्यकता नहीं होती है। अगर अपन लोग पैसिवली एब्जॉर्प्शन की बात करें तो पैसिव एब्जॉर्ब के अंदर, एब्जॉर्प्शन के अंदर बात करें तो जल का अधिकांश जो अवशोषण होता है पीसीटी वाले पार्ट के अंदर वो पैसिव अब्जॉर्प्शन के थ्रू होता है, याद रखना बच्चों। और साथ ही साथ यूरिया का अब्जॉर्प्शन भी होता है, क्लोराइड आयन का भी जो अब्जॉर्प्शन अब्जॉर्प्शन होता है, सिलेक्टिव अब्जॉर्प्शन होता है, वो पैसिवली ही होता है। अब बात करते हैं बच्चों एक्टिव अब्जॉर्प्शन की बात करते हैं, ध्यान समझना। एक्टिव की बात करें तो जो एक्टिव अब्जॉर्प्शन होता है वो कौन कौन से होते हैं, एक तो ग्लूकोज हो गया बच्चों, याद रखना ग्लूकोज, एमिनो एसिड बच्चों, क्या एमिनो एसिड, विटामिन सी और अधिकांश सोडियम आयन। यहाँ पर बच्चों ये एक ऐड कर लेना, अधिकांश, ठीक है, अधिकांश अधिकांश सोडियम आयन, क्योंकि आप लोगों को पता है डीसीटी वाले पार्ट में भी सोडियम आयन अब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं ना, तो यहाँ पर 100% सोडियम आयन अब्जॉर्ब नहीं होंगे। आप नोट करना अधिकांशतः जो सोडियम आयन होते हैं वो वो एक्टिवली अब्जॉर्ब कर दिए जाते हैं, तो इनके अब्जॉर्प्शन के अंदर एनर्जी की रिक्वायर्ड होती है, ठीक है बच्चों। मेनली मैंने आपको बता दिया था पीसीटी वाला पार्ट के अंदर जो जल का पुनर्अवशोषण होता है वो निष्क्रिय क्रिया के द्वारा होता है, पैसिवली होता है, इनके अंदर किसी भी प्रकार की एनर्जी की रिक्वायर्ड नहीं होती है। अब साथ ही साथ बात करिए कुछ कंपोनेंट ऐसे भी होते हैं जिनको अपन लोग सिक्रेट करते हैं, ठीक है, स्रावित करते हैं, लाइक लाइक हाइड्रोजन हो गया, पोटेशियम, अमोनिया वगैरह ऐसे पदार्थ होते हैं जो स्रावित कर दिए जाते हैं वापस इन्हीं नलिका के अंदर, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं इसके अंदर वृक्क नलिका के विभिन्न भागों के कार्य। तो अब जो नेफ्रॉन होते हैं उनके जो ट्यूबुल्स वाला पार्ट होता है, ठीक है, नेफ्रॉन जो ट्यूबुलर वाला पार्ट होता है उसके जो पार्ट है उनके काम क्या क्या। तो पहले बात करते हैं आप लोग पीसीटी वाला पार्ट। तो पीसीटी वाला पार्ट की बात करिए बच्चों, ध्यान से समझना इस चीज़ को। देखो पीसीटी वाले के अंदर सबसे ज़्यादा अब्जॉर्प्शन होता है, पहला पॉइंट तो याद रखना, ठीक है, सबसे ज़्यादा रीअब्जॉर्प्शन, ठीक है, सर्वाधिक अवशोषण अपन इसको बोल सकते हैं, सर्वाधिक अवशोषण, ठीक है। तो मैक्सिमम अगर आपको पूछे मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन कौन से पार्ट में होता है, तो पीसीटी वाले पार्ट में मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन होता है। साथ ही साथ कुछ न्यूट्रिएंट भी होते हैं लाइक ग्लूकोज वगैरह हो गया, ठीक है, ग्लूकोज हो गया, अमीनो एसिड हो गया, इनका हंड्रेड परसेंट रीअब्जॉर्प्शन यहाँ पर हो जाता है। कौन सा एक्टिवली होता है यहाँ से, ठीक है, कैसा एक्टिवली होता है। साथ ही साथ जो विद्युत अपघट्य होते हैं, विद्युत अपघट्य यानी जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं लाइक उनको सेवेंटी से एट्टी परसेंट वापस रीअब्जॉर्ब इसी पार्ट से कर लिया जाता है। बाइकार्बोनेट आयन की बात करें तो ये इंपॉर्टेंट है। बाइकार्बोनेट आयन का कितना परसेंट बच्चों, नाइन्टी परसेंट यानी नब्बे परसेंट जो पार्ट होता है बाइकार्बोनेट का वो यहाँ से रीअब्जॉर्ब कर लिया जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। साथ ही साथ वापस से नलिका के अंदर स्रावित किया जाता है, लाइक लाइक हाइड्रोजन आयन हो गया, अमोनिया हो गया, पोटेशियम आयन हो गया, ये वापस से नलिका के अंदर स्रावण कर दिया जाता है। सेकंड थिंग बात करते हैं लूप ऑफ हेलने की। तो हेलने का जो लूप होता है उसके अंदर मिनिमम रीअब्जॉर्प्शन होता है बच्चों, यहाँ से आपको याद रखना है, ठीक है, मिनिमम रीअब्जॉर्प्शन होता है। ये बात कहाँ पे होता है, मेडुला के अंदर जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड होता है उसकी परासरणता को बनाए रखने में बहुत ज़्यादा इसका रोल होता है, ठीक है। ये बच्चों याद रखना, ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। साथ साथ बात करते हैं लूप ऑफ हेलने की जो अवरोही भुजा होती है वो जल के लिए तो पारगम्य होती है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है बच्चों ये, ठीक है। जो अवरोही भुजा होती है, ठीक है, वो जल के लिए तो पारगम्य होती है, परमिएबल होती है। वही अगर बात करें जो विद्युत अपघट्य सॉल्ट वगैरह होते हैं उनके लिए कैसी होती है, ये अपारगम्य होती है। साथ ही साथ बात करते हैं जो आरोही भुजा होती है, आरोही भुजा यानी कि जो असेंडिंग वाली लोब होती है, असेंडिंग जो असेंडिंग लूप होती है वो जल के लिए तो अपारगम्य होती है, लेकिन जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं लाइक NaCl वगैरह होते हैं, ठीक है, सोडियम क्लोराइड वगैरह होते हैं, उनके लिए ये परमिएबल होती है। तो बच्चों ये सब कुछ आपको याद रखना है और ये पैरा से यहाँ से अच्छा क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो जैसे जैसे आपको पता है लूप ऑफ हेनले के अंदर ये कौन से पार्ट होते हैं, ये डिसेंडिंग पार्ट हो गया, ठीक है, और ये वाला असेंडिंग हो गया। तो डिसेंडिंग वाले पार्ट में जैसे जैसे नीचे जाता है तो यूरिन का जो कंसंट्रेशन होता है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। मैं आपको बताता हूँ एक चीज़ ध्यान से सुनना, जब फिल्टर होके आता है, ठीक है, जब फिल्टर होता है उसको अपन ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बोलते हैं, तो उसकी जो परासरणता होती है वो तीन सौ होती है। कितनी होती है बच्चों, तीन सौ होता है। लेकिन जब ये लूप ऑफ हेनले के अंदर जैसे जैसे नीचे की तरफ जाता है, जैसे जैसे नीचे की तरफ आता है, तो इसकी कंसंट्रेशन, इसकी सांद्रता कितनी हो जाती है, इसकी परासरणता कितनी हो जाती है, बारह सौ हो जाती है। यानी कि नॉर्मली कितना गुना बढ़ जाती है, चार गुना ये बढ़ जाती है। तो नॉर्मली आपको याद रखना कितनी गुना बढ़ जाएगी बच्चों, चार गुना ये बढ़ जाती है परासरणता। क्लियर हो गया इतना, ओके। ये डायग्राम की लेबलिंग आपको अच्छे से देखना है बच्चों। ये कौन सी वाली भुजा हो गई, ये डिसेंडिंग वाली भुजा हो गई और ये असेंडिंग वाली भुजा हो गई। तो डिसेंडिंग वाले आपको पता है जो वाटर होता है उसके लिए तो परमिएबल होता है, लेकिन सॉल्ट यानी NaCl के लिए इम्परमिएबल होता है। वही अगर बात करें असेंडिंग भुजा, तो असेंडिंग भुजा जो होती है वो सॉल्ट के लिए तो परमिएबल होती है, लेकिन वाटर के लिए इम्परमिएबल होती है।
इतना क्लियर हो गया बच्चों? ओके, अब बात करते हैं बोलो डीसीटी वाले पार्ट की। ध्यान से माना, डीसीटी वाले पार्ट की बात करें तो डीसीटी वाले के अंदर विशिष्ट परिस्थिति के अंदर ये सोडियम और जल का अवशोषण होता है। पहली बात तो ये, विशिष्ट परिस्थिति के अंदर ये बच्चों सोडियम और जल का अवशोषण पुनः अवशोषण होता है। सेकंड बात करें तो यहाँ से बाइकार्बोनेट का भी रीअब्जॉर्प्शन कर लिया जाता है। तो बचा हुआ जो 10% बाइकार्बोनेट आयन होते हैं उनका डीसीटी वाले पार्ट से वापस रीअब्जॉर्ब कर लिया जाता है। उसके बाद अपन लोग बात करें तो हाइड्रोजन, पोटेशियम आयन और अमोनिया जो होती है उनको वापस नलिका के अंदर स्रावण कर दिया जाता है। अब बात करते हैं अपन लोग कनेक्टिव डक्ट की बात करते हैं, ठीक है, संग्रह नलिका की बात करें तो ये लंबी नलिका होती है और ये कहाँ पर होती है बच्चों, ये कॉर्टेक्स से मेडुला के आंतरिक भाग तक फैली रहती है बच्चों, याद रखना, कॉर्टेक्स से मेडुला के आंतरिक भाग तक ये फैली रहती है। तो बहुत सारी डीसीटी जो होती है वो इसी के अंदर कनेक्ट होकर, इसी यानी कि ये जो कनेक्टिव डक्ट होती है इसी से क्या करती है, वो कनेक्ट होती है। अगर आवश्यकता पड़े यानी बॉडी के अंदर वाटर की बहुत ज़्यादा कमी है, पानी की बहुत ज़्यादा कमी है, तो अपन को बॉडी के अंदर पानी बहुत ज़्यादा चाहिए। सिंपल सी बात है, अगर पानी की ऑलरेडी कमी है अपनी बॉडी के अंदर तो ये कनेक्टिव डक्ट भी क्या करेगी, वाटर का अब्जॉर्प्शन यानी रीअब्जॉर्ब करना स्टार्ट कर देती है। तो बड़ा हिस्सा कौन से आवश्यकता अनुसार बोला है, नॉर्मली नहीं है। नॉर्मली तो जल का मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन कहाँ पे होता है, पीसीटी वाले पार्ट के ही के अंदर ही होता है। लेकिन अगर ऐसी कंडीशन आ जाए कि बॉडी के अंदर पानी की बहुत ज़्यादा डेफिशिएंसी है, वाटर की बहुत ज़्यादा डेफिशिएंसी है, तो इस कनेक्टिव डक्ट के थ्रू भी जल जो होती है, वाटर जो होता है, वो रीअब्जॉर्ब कर लिया जाता है। इतना क्लियर हो गया? ओके। तो नेक्स्ट अपन लोग बात करते हैं यूरिन का कंसंट्रेशन किस तरह से होता है, जो फिल्टर होके आता है, फिल्ट्रेट जो है उसका कंसंट्रेशन किस तरह से होता है। यूरिन अभी नहीं बोलेंगे, यूरिन अपन लोग कनेक्टिव डक्ट में जाने के बाद बोलते हैं, ठीक है। तो इसको कंसंट्रेट करने के लिए दो पार्ट है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, दो भाग है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक तो लूप ऑफ हेनले और दूसरा वासा रेक्टा। तो लूप ऑफ हेनले और साथ साथ बात करते हैं वासा रेक्टा। लूप ऑफ हेनले आपको पता है हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर होती है, वासा रेक्टा जो होता है वो यू शेप का होता है, यू आकार का होता है। ये दोनों ही जो भुजा होती है, चाहे वो लूप ऑफ हेनले हो या फिर वासा रेक्टा हो, एक दूसरे के विपरीत रहती है। इनके अंदर जो फिल्ट्रेशन होता है, जो निस्यंद होता है, वो विपरीत दिशाओं के अंदर प्रभाव होता है। थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूँ, ध्यान समझना, ठीक है। इसको एक बार अच्छे से कवर करते हैं, थोड़ा फोकस देना बच्चों। ये क्या है, बॉमन कैप्सूल है, ये पीसीटी वाला पार्ट है, और ये क्या है, और ये है लूप ऑफ हेनले है बच्चों। थोड़ा सा समझ लेना, रफली डायग्राम है, ओके। आपको पता है यहाँ पर क्या आता है, एफरेंट आर्ट्रियोल आता है, यहाँ पर क्या होता है, ग्लोमेरुलर गुच्छ बनता है, ठीक है ना, ग्लोमेरुलस बनता है, और यहाँ पर क्या निकलता है, ईफ्रेंट आर्ट्रियोल। तो डायमीटर का बहुत बड़ा रोल होता है यहाँ पर, ठीक है। तो ईफ्रेंट आर्ट्रियोल आगे जाकर, ध्यान समझना, ईफ्रेंट आर्ट्रियोल आगे जाकर इसी के पैरेलल जाता है, इसी के पैरेलल जाता है, इसे जाकर इसी के थ्रू अपोजिट डायरेक्शन में जाता है, ठीक है ना। तो इसको अपन लोग क्या बोलते हैं, पेरीट्यूबुलर कैपिलरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों इसको अपन लोग, पेरीट्यूबुलर कैपिलरी। तो इसके अंदर तो जो फ्लो होता है वो किस तरह का होता है, इस डायरेक्शन में फ्लो होता है, ठीक है, ठीक है ना। इसमें फ्लो किस डायरेक्शन में होता है, इस डायरेक्शन में, बट इसमें जो फ्लो होता है वो किस डायरेक्शन में होता है, इसके अंदर। तो ये दोनों क्या हो गए, एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो कर रहे हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है ना। तो ये जो मैकेनिज्म होती है ये अपने यूरिन को, या यूरिन ने बोल के ये जो फिल्ट्रेट होता है, ठीक है, जीएफ होता है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट होता है, उसको कंसंट्रेट करने का रोल करता है, ठीक है, इसको कंसंट्रेट करने का काम करता है। इतना क्लियर हो गया बच्चों? ओके। अब जैसे यहाँ पर देखो जो प्लाज्मा छन के आता है उसकी परासरणता अगर अपन लोग देखें तो वो होती है 300 मिली ऑस्मल, 300 मिली ऑस्मल पर लीटर होता है, ठीक है बच्चों। लेकिन जैसे धीरे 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 ये डिसेंडिंग वाले पार्ट में जाता है, लूप ऑफ हेनले के डिसेंडिंग वाले पार्ट से धीरे धीरे नीचे जाता है, नीचे मतलब कि ये जो इंटरस्टिशियल मेडुलरी पार्ट होता है, ठीक है, तो मेडुलरी इंटरस्टिशियम जो पार्ट होता है वहाँ पे जस्ट नीचे धीरे धीरे जाते हुए अगर वो टर्मिनल पॉइंट पे आ जाता है, यहाँ पर आ जाता है, तो यहाँ पर इसके कंसंट्रेशन सबसे सबसे ज़्यादा होती है, यहाँ पर ये सबसे ज़्यादा सांद्रित हो जाता है। तो जो यहाँ पर आया था, ठीक है, उसके मुकाबले यहाँ पर ये चार गुना ज़्यादा सांद्रित हो जाता है। कितना बच्चों? चार गुना ज़्यादा सांद्रित हो जाता है। यानी यहाँ पर 300 मिली ऑस्मल था और यहाँ पर कितना हो गया, 1200 मिली ऑस्मल पर लीटर इसकी सांद्रता, इसकी कंसंट्रेशन, इसकी प्रवणता हो जाती है। ये जो प्रवणता होती है ये सोडियम क्लोराइड एंड यूरिया के कारण बनती है बच्चों, याद रखना है किसके कारण बनती है ये, सोडियम क्लोराइड और यूरिया के कारण बनती है, ठीक है। तो मोस्टली इसके अंदर आपको इतना ही ध्यान रखना है, कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। इतना क्लियर हो गया बच्चों, तो ये अपन को याद रखना है। तो इसको बोलते हैं काउंटर करंट मैकेनिज्म, अपन इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं बच्चों इसको अपन लोग, काउंटर करंट मैकेनिज्म अपन इसको बोलते हैं। तो इसके अंदर एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा कि यूरिया की कुछ मात्रा जो होती है, याद रखना, यूरिया की कुछ मात्रा हेनले लूप के पतले आरोही भाग, आरोही मतलब समझ गए ना, जो असेंडिंग वाला पार्ट, जो ऊपर वाला चढ़ रहा है, जो पतले वाला पार्ट होता है, ठीक है, उसके अंदर डिफ्यूजन के थ्रू एंटर हो जाता है। याद रखना बच्चों, इसके अंदर डिफ्यूजन के थ्रू एंटर हो जाता है, क्योंकि मैंने आपको बताया था ना, जो असेंडिंग वाला पार्ट होता है लूप ऑफ हेनले की, वो यूरिया एंड सॉल्ट के लिए परमिएबल होता है, ऑब्वियस सी बात है। तो नॉर्मली क्या करेगा, डिसेंडिंग के लिए, वो विसरण के लिए, विसरण के द्वारा क्या करते हैं, इसके अंदर एंटर कर जाता है, ठीक है ना। क्लियर हो गया इतना, ओके। अब इसकी भरपाई कौन करता है, तो बच्चों याद रखना, जो कनेक्टिव डक्ट होती है वहाँ से इंटरस्टिशियल जो मेडुला वाला पार्ट होता है उसके अंदर वापस से जो एनएसीएल होता है वो लौटा दिया जाता है, जिसके थ्रू क्या होता है बॉडी के। देखो एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि कुछ एनिमल्स ऐसे भी होते हैं जो यूरिया को स्टोर करके रखते हैं, जैसे एक्वाटिक एनिमल होते हैं, पानी में रहते हैं या समुद्र में रहते हैं, जहाँ पर कंसनट्रेशन बहुत ज़्यादा होती है वाटर की, ठीक है, सांद्रित बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ऐसे एनवायरनमेंट के अंदर उनको सर्वाइव करने के लिए बॉडी के अंदर भी ऑस्मोरेगुलेरिटी को मेंटेन करके रखना होता है, ठीक है, परासरणता को मेंटेन करके रखना होता है। अगर वो इसको मेंटेन करके नहीं रखेंगे तो भैया वो फिर डैमेज हो जाएंगे, फिर वो क्या हो जाएंगे, किल हो जाएंगे, वो मर जाएंगे। तो इस परासरणता को बनाए रखने के लिए कुछ एनिमल्स ऐसे भी होते हैं जो अपने बॉडी के अंदर ही यूरिया को स्टोर करके भी रखते हैं, ठीक है ना बच्चों। तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ऐसे मैकेनिज्म का अपन लोग क्या बोलते हैं, काउंटर करंट मैकेनिज्म बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि अपन ने ऊपर बात ऑलरेडी कर ली है, इसके अंदर इतना ही दे रखा है, ज़्यादा कुछ नहीं दे रखा। हमारे जो किडनी होती हैं वो प्रारंभिक निस्यंद यानी जो प्राइमरी फिल्ट्रेट हुआ था, जो प्राइमरी ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन था, उसकी अपेक्षा चार गुना अधिक सांद्र यूरिन एक्सक्रीट करता है, ठीक है। तो मैंने आपको नॉर्मल बता दिया था वहाँ पर कितना, जो पीसीटी वाले पार्ट के अंदर उसकी कंसंट्रेशन कितनी थी, सांद्रता कितना था, वो वो था 300 मिली ऑस्मल पर लीटर। वहीं अगर बात करें जब यूरिन के फॉर्म में आता है तब वो 1200 मिली ऑस्मल पर लीटर हो जाता है। तो ऑब्वियस सी बात है, सिंपल सी बात है, चार गुना ज़्यादा इसकी कंसंट्रेशन, इसकी सांद्रता हो जाती है। तो भैया ऑब्वियस सी बात है, अपनी बॉडी जो होती है वो जल की हानि को रोकने का काम करती है। क्लियर हुआ इतना? ओके। अब किडनीज की जो फंक्शन होते हैं, उनका जो कंट्रोल होता है वो किस तरह से होता है, तो वृक्क क्रियाओं का नियमन कैसे होता है। तो किडनीज की जो क्रियाविधि का नियंत्रण होता है या नियमन होता है वो हाइपोथैलेमस के जो हार्मोन होते हैं, जिसको अपन लोग क्या बोलते हैं, एडीएच हार्मोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों उसको अपन लोग, एडीएच हार्मोन। साथ ही साथ जेजी अपरेटस हो गया, जिसके अंदर जेजी सेल अपन लोग देखेंगे, और हार्ट से जो निकलने वाला हार्मोन होता है जिसको अपन लोग ए एन एफ बोलते हैं, इसका भी सबसे बड़ा रोल होता है। तो कौन कौन से यहाँ पे हार्मोन होते हैं जिनका सबसे ज़्यादा रोल होता है? पहले तो आपको याद रखना है एडीएच हार्मोन जो कहाँ से निकलता है, हाइपोथैलेमस में। यहाँ लिख देता हूँ ADH hormone, anti diuretic hormone, ठीक है। सेकंड में आपको याद रखना जेजी अपरेटस याद रखना, जहाँ पर जेजी सेल जो होती है ये आपको याद रखना, जेजी सेल से कौन सा हार्मोन रिलीज होता है बच्चों, रेनिन हार्मोन रिलीज होता है, तो ये भी आपको याद रखना। हार्ट से कौन सा हार्मोन रिलीज होता है, तो A N F hormone release होता है बच्चों, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ए एन एफ। अब समझते हैं बच्चों किस तरह से वर्क करता है, ध्यान से समझना। हो सके जब अपनी बॉडी के अंदर नॉर्मली यूरिन की मात्रा जो होती है बहुत ज़्यादा हो जाए, यानी कि वाटर लॉस होता है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो उस कंडीशन के अंदर रिसेप्टर होते हैं वो एक्टिव हो जाते हैं बच्चों। क्या हो जाता है, वो एक्टिव हो, जैसे वो एक्टिव होते हैं तो हाइपोथैलेमस को बोलेंगे कि भैया आप एडीएच के हार्मोन जो है, एडीएच हार्मोन उसको बढ़ाओ, उसको एक्सक्रीट करो। तो एडीएच हार्मोन जब अपनी बॉडी के अंदर ज़्यादा हो जाता है, एडीएच हार्मोन की कमी से तो आपको पता है बच्चों डायूरेसिस हो जाता है ना, नॉर्मल सी बात है, पॉलीयूरिया जिसको अपन लोग बोलते हैं। तो ये नॉर्मली क्या करेगा, एडीएच हार्मोन को बढ़ा देगा। और एडीएच हार्मोन कहाँ से निकलता है, न्यूरोहाइपोफाइसिस से निकलता है, जिसको अपन लोग वैसोप्रेसिन भी बोलते हैं। वैसोप्रेसिन बोलते हैं या फिर एडीएच बोलते हैं, एक ही बात है बच्चों, याद रखना। वैसोप्रेसिन हार्मोन बोलते हैं या फिर एडीएच हार्मोन बोलते हैं, एक ही बात है। तो ये क्या करेगा, एडीएच हार्मोन क्या करेगा, नलिका के अंतिम भाग यानी कि डीसीटी वाले पार्ट में, याद रखना डीसीटी वाले पार्ट में क्या करेगा, जल का पुनः अवशोषण बढ़ा देगा, यानी जल का जो रीअब्जॉर्प्शन होता है उसको बहुत ज़्यादा कर देगा। तो आपको पता नॉर्मली जल का रीअब्जॉर्प्शन होगा तो जो यूरिन की मात्रा होती है वो कम हो जाएगी, ठीक है ना। जो पॉलीयूरिया कंडीशन बनी थी वो वापस ही क्या हो जाएगी, मेंटेन हो जाती है। तो इसके साथ साथ ये क्या काम करता है बच्चों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी आपको याद रखना, ये ब्लड वेसल जो रक्त वाहिनिकाएं होती है, जो रक्त वाहिनिकाएं होती है उनको भी ये संकुचित करता है बच्चों, याद रखना। ये रक्त वाहिनिकाओं को भी क्या करता है, संकुचित करता है, जिससे क्या होता है, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। तो ये भी अपन को याद रखना, ये भी इसका मेजर रोल होता है बच्चों, ये भी अपन को याद रखना है। देन अपन लोग बात करते हैं जो जेजी अपरेटस होता है वो बहुत ही जटिल नियमनकारी भूमिका निभाता है। इसका मतलब क्या होता है समझना। तो ये जो पैराग्राफ है मैं इसको आपको डायरेक्टली एकदम इजी वे के अंदर समझाने की कोशिश करता हूँ, जरा ध्यान से सुनना समझना। जब ब्लड प्रेशर एंड जो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होता है वो कम हो जाता है, ठीक है ना, जो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होता है वो कम हो जाता है, मान लो बीपी अगर कम हो गई, ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, तो उस टाइम क्या होता है, जो जेजी जेजी सेल होती है, ठीक है ना, जस्ट्रा ग्लोमेरुलर सेल जो होती है वो रेनिन का स्राव करना स्टार्ट कर देती है बच्चों। किसका, वो रेनिन का स्राव करना स्टार्ट कर देती है। मैं यहाँ पर नोट कर रहा हूँ, रेनिन का स्राव करना स्टार्ट कर देती है।
अब रेनिन क्या करेगा, ब्लड के अंदर पहुंचता है और ब्लड के अंदर पहुंचकर लीवर के द्वारा स्रावित एंजियोटेंसिनोजन को एंजियोटेंसिनोजन फर्स्ट में कन्वर्ट करता है, ठीक है ना। तो ये लीवर के द्वारा स्रावित एंजियोटेंसिनोजन को एंजियोटेंसिनोजन फर्स्ट के अंदर ये कन्वर्ट कर देता है। अब ये एंजियोटेंसिनोजन फर्स्ट होता है वो फेफड़ों में पहुंचता है, जहां पर ऑक्सीकरण के द्वारा इसको एंजियोटेंसिनोजन सेकंड, द्वितीय मतलब एंजियोटेंसिनोजन सेकंड में कन्वर्ट कर दिया जाता है। अब ये जो एंजियोटेंसिनोजन सेकंड होता है वो ब्लड वेसल्स को संकुचित करता है। याद रखना बच्चों, ब्लड वेसल्स को संकुचित करता है, वेसो कंस्ट्रक्टर के थ्रू काम करता है। याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वेसो कंस्ट्रक्टर के थ्रू ये काम करता है। इसके साथ साथ जो एंजियोटेंसिनोजन सेकंड होता है वो किडनीज के जो एड्रिनल ग्लैंड होती है, सॉरी जो किडनीज के ऊपर एड्रिनल ग्लैंड होती है, उनसे एड्रिनल कॉर्टेक्स वाले भाग से एल्डोस्टेरोन के स्रावण के लिए भी इसको प्रेरित करता है बच्चों। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखो इनके क्या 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 रोल हो गए इसके, तो ये सारे बातें अपन को याद रखना है। अब क्या करेगा, एल्डोस्टेरोन सोडियम एंड जल के रीअब्जॉर्प्शन को बढ़ाएगा, कहां पर, डीसीटी वाले पार्ट में। बच्चों याद रखना, ये एल्डोस्टेरोन क्या करेगा, ये एल्डोस्टेरोन करेगा डीसीटी वाले पार्ट के अंदर सोडियम एंड जल के रीअब्जॉर्प्शन को बढ़ाएगा। इससे क्या करेगा, ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा, जीएफआर बढ़ जाएगा, ठीक है। इसको अपन लोग क्या बोलते हैं, इस मैकेनिज्म को बोलते हैं अपन लोग रास, रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन मैकेनिज्म, ठीक है ना, या सिस्टम अपन इसको बोलते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बच्चों, आपको याद रखना। थर्ड बात करते हैं हार्ट से, अपने दिल से निकलने वाले hormone A N F. A N F का फुल फॉर्म क्या होता है बच्चों, याद रखना, ए एन एफ का फुल फॉर्म होता है एट्रियल नेट्रीयूरेटिक फैक्टर, इसका फुल फॉर्म होता है। अब ये क्या काम करता है समझना थोड़ा सा, मैं आपको बताता हूँ इसके बारे में भी। जब ब्लड प्रेशर या फिर अल्ट्रा फिल्ट्रेशन अधिक हो जाता है तब हार्ट क्या करता है, अपने एट्रिया की वॉल से ए एन एफ सिक्रेट करता है। अब ये जो ए एन एम होता है, ये हार्ट की जो पेशी होती है वहां से स्रावित होता है बच्चों, याद रखना, ठीक है। ये क्या करेगा, ब्लड प्रेशर और अल्ट्रा फिल्ट्रेशन को कम कर देता है बच्चों, सीधा सीधा आपको याद रखना, ये ब्लड प्रेशर को कम करेगा। ब्लड प्रेशर कम करने का मतलब क्या करेगा, ये जो रक्त वाहिनी होती है उनको ये फुला देता है, ठीक है, उनको डायलेटर का काम करता है। ये क्या करती है, वो डायलेट हो जाती है। ब्लड वेसल्स क्या होती है बच्चों, डायलेट हो जाती है ना, ठीक है। वहां पे कॉन्ट्रैक्ट हो रही थी, यहाँ पे कैसी हो जाएगी, डायलेट हो जाएगी, तो ऑब्वियस सी बात है ब्लड प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाता है। तो रक्तदाब क्या हो जाएगा बच्चों, कम हो जाता है। इस प्रकार से एन एफ जो मैकेनिज्म होती है वो रेनिन एंजियोटेंसिन मैकेनिज्म को कंट्रोल करने का काम करती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बच्चों, क्लियर हो गया इतना, ओके। अब बात करते हैं बच्चों अपन लोग मैच्योरेशन की बात करते हैं, ठीक है। अब देखना ध्यान से समझना इस चीज़ को, जब यूरिनरी ब्लैडर के अंदर यूरिन भर जाता है, उसके वॉल पे क्या प्रेजेंट होते हैं बच्चों, रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं, जिसको अपन लोग तनावग्राही रिसेप्टर बोलते हैं। वो क्या करते हैं, सीएनएस को इंपल्स भेजते हैं बच्चों। कहाँ भेजते हैं वो, सीएनएस यानी कि केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को इंपल्स भेजते हैं। जब तक सीएन, सीएनएस इनको ऐच्छिक संकेत नहीं देगा तब तक यूरिन वहां पर स्टोर ही रहता है। जैसे ही सीएनएस के द्वारा यूरिनरी ब्लैडर के मसल्स को संकुचन के आवेग देता है, ठीक है, उस टाइम क्या होता है, जो यूरेथ्रा होता है, यहाँ पर एक स्पिंचर लगा होता है यूरेथ्रा के एंड यूरिनरी ब्लैडर के बीच में, तो ये स्पिंचर क्या हो जाएगा, शिथिल हो जाता है, यानी कि ओपन हो जाता है, ठीक है। ये स्पिंचर क्या होता है, इसको अवरोधनी मतलब स्पिंचर ही है, ये क्या हो जाएगा, शिथिलन हेतु, यानी कि ये ओपन हो जाता है। जैसे ही ओपन हो जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है यूरिन का एक्सक्रीशन हो जाता है। इसी को अपन क्या बोलते हैं, मिच्चुरेशन बोलते हैं बच्चों। सिंपल सी बात है एकदम से, ठीक है, क्लियर हो गया इतना सा। तो इसे संपन्न करने वाली तंत्रिकीय क्रियाविधि मिच्चुरेशन प्रतिव्रत कहलाती है, ठीक है, तो आपको ये भी याद रखना है। अब बात करते हैं नॉर्मली जो वयस्क यानी अडल्ट मनुष्य होता है वो एक दिन में एक से डेढ़ लीटर यूरिन का एक्सक्रीशन करते हैं, नॉर्मल सी बात है। अब यूरिन के अंदर जो गंध आती है, जो स्मेल आती है, ठीक है, वो किसके थ्रू आती है, तो याद रखना आपको यूरिनॉइड के कारण आती है। किसके कारण आती है बच्चों, यूरिनॉइड के कारण आती है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ किसके कारण आती है, ध्यान से समझना, यूरिनॉइड के कारण। वहीं अगर बात करें इसका जो हल्का पीला रंग होता है वो किसके कारण आता है, यूरोक्रोम पिगमेंट के कारण बच्चों। ये सारी बातें अपन को याद रखनी है, याद रखना है इनको, यूरिक्रोम पिगमेंट के कारण, वर्णक बोलते हैं, ठीक है, वर्णक बोलते हैं। यूरिक्रोम पिगमेंट के कारण इसके अंदर जो कलर होता है वो हल्का पीले रंग का होता है। ये हीमोग्लोबिन के टूटने से ही बच्चों बनता है, नॉर्मल सी बात है, ओके। अब बात करते हैं नॉर्मली एक दिन के अंदर कितनी ग्राम यूरिया का एक्सक्रीशन करते हैं अपन लोग, बीस, पच्चीस से तीस ग्राम यूरिया का अपन लोग एक दिन के अंदर एक्सक्रीशन कर देते हैं। अगर अपनी किडनी ठीक तरह से कार्य नहीं करती है, जैसे बहुत सारे डिजीज़ हो जाते हैं, नॉर्मली एक डिजीज़ अपने दे रखा है वो है डायबिटीज़ मेलाइटस, तो ऐसी डिजीज़ जब हो जाती है तब ग्लूकोज की मात्रा यूरिन के अंदर अपन को देखने को मिलती है, साथ ही साथ जो कीटोन बॉडीज़ होती है वो भी इसके अंदर प्रेजेंट होती है। तो ये सारे करेक्टर किसके होते हैं, डायबिटीज़ मेलाइटस के होते हैं। इसके अलावा कुछ अदर ऑर्गन भी होते हैं जो एक्सक्रीशन के अंदर अपनी भूमिका निभाते हैं, जैसे कि कौन कौन से, अपने लंग्स हो गए, लीवर हो गया एंड अपनी स्किन हो गई, तो ये भी एक्सक्रीशन का काम करते हैं। तो वन बाय वन इनको पढ़ लेते हैं। पहले बात करते हैं अपन लोग लंग्स के। तो ध्यान समझना, लंग्स के अंदर अपन को क्या क्या याद रखना है। लंग्स जो होता है वो कार्बनिक वेस्ट प्रोडक्ट को बॉडी से बाहर रिलीज करता है। तो कार्बनिक वेस्ट प्रोडक्ट यानी कि CO2, carbon dioxide. तो एक दिन में लगभग 18 लीटर ये CO2 body से बाहर रिलीज कर देता है। साथ ही साथ ये जल की मात्रा भी उत्सर्जित करता है, ठीक है ना, वेपर के फॉर्म में जल भी ये निष्कासित करता है। तो ये भी अपन को याद रखना है। उसके बाद अपन लोग बात करते हैं अपने लीवर की। लीवर जो होता है वो बाइल का सिक्रेशन करता है, बाइल सिक्रेट करता है, ठीक है। क्या बनाता है ये, बाइल सिक्रेट करता है। इस बाइल के अंदर bilirubin, biliverdin, cholesterol, steroid hormone, vitamin वगैरह या फिर ड्रग्स वगैरह प्रेजेंट होते हैं और इनको अपन लोग जो फिकस मटेरियल होता है उनके थ्रू बॉडी से बाहर रिलीज कर देते हैं। नॉर्मल सी बात है। अब बात कर लेते हैं अपन लोग स्किन। तो त्वचा पे पाई जाने वाली जो स्वेट ग्लैंड होती है, जो सिबेशियन ग्लैंड होती है, वो कई तरह के पदार्थों का उत्सर्जन करती है, ठीक है, कई तरह के पदार्थों का निष्कासन करती है। अब पसीने के रूप में जल के अलावा अल्प मात्रा में NaCl, अल्प मात्रा में यूरिया, लैक्टिक एसिड भी अपन लोग बॉडी से बाहर रिलीज करते हैं, याद रखना इस चीज़ को, ठीक है। साथ ही साथ जो सेबेसियस ग्लैंड होती है वो सीबम के रूप में स्टेरोल हो गया, ठीक है, हाइड्रोकार्बन्स हो गया, वैक्स हो गया, इनका बॉडी से बाहर रिलीज करते हैं, ठीक है। सीबम के फॉर्म में इनको बॉडी से बाहर रिलीज कर दिया जाता है। देन अपन लोग बात करते हैं इसके अंदर अल्प मात्रा में लार के साथ, ध्यान से सुनना, लार के साथ नाइट्रोजनी पदार्थों का भी उत्सर्जन होता है। ये लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, जो कि लास्ट में लिखी हुई है, ध्यान से समझना, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। अपनी जो सलाइवा होती है उसके थ्रू भी अपन लोग अल्प मात्रा में नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट का बॉडी से बाहर रिलीज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो पसीने के फॉर्म में भी भैया आपको पता है मोस्टली जो इवेपोरेशन होता है, वाष्पीकरण होता है, वो शरीर को ठंडा बनाए रखने के लिए यूजफुल है। और यहाँ पर भी आपको पता है मेनली वाटर लॉस बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, अपनी बॉडी सरफेस के थ्रू भी। तो ये सारी बातें थी जो अपन ने इस चैप्टर में पढ़ी। अब बात करते हैं इसकी डिजीज़ की, ठीक है। तो डिजीज़ की बात करें तो भैया पहला जो डिजीज़ आता है वो है uraemia disease, very very important. क्या है? यूरीमिया डिजीज़ है। अब यूरीमिया डिजीज़ की बात करते हो तो भैया इसके अंदर क्या होता है, बॉडी अपने जो किडनीज होती है वो काम करना बंद कर देती है, जिससे क्या होता है अपने ब्लड में यूरिया बहुत ज़्यादा हो जाता है और ये अपनी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक भी है बच्चों, ठीक है। तो इसके अंदर कई बार आपको देखने को मिलता है कि इसका जो मेन कॉज होता है, मेन जो कॉज होता है वो होता है किडनी फेलियर, ठीक है। तो किडनी फेलियर को ये इंडिकेट करता है यूरेमिया, ठीक है। इसमें क्या होता है, मरीजों के अंदर यूरिया का निष्कासन हेतु अपन लोग क्या करते हैं, हीमोडायलिसिस की प्रोसेस करते हैं। हीमोडायलिसिस को अपन लोग हिंदी में रक्त अपोहन भी बोलते हैं। इसमें होता क्या है, जो पेशेंट होता है उसकी आर्टरी से अपन लोग ब्लड निकालते हैं। याद रखना कहाँ से निकालते हैं, आर्टरी से। आप लोग सोचोगे यार आर्टरी में तो ऑलरेडी प्योर ब्लड है, और तो बच्चों प्योर ब्लड होने का मतलब उसमें सी ओ टू सी ओ टू की मात्रा कम है ना। अरे नाइट्रोजन वेस्ट प्रोडक्ट यानी यूरिया तो है ही है, सी ओ टू तो कम है, तो ऑब्वियस सी बात है काम कम करना पड़ेगा। सिंपल सी बात है, अपन को क्या निकालना है, यूरिया निकालना है। तो धमनी से अपन लोग ब्लड निकालते हैं और इसके अंदर हिपेरिन मिला देते हैं। एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा, धमनी से रक्त निकाल कर उसको जीरो डिग्री सेल्सियस पर ठंडा किया जाता है, ठीक है। उसके बाद उसके अंदर अपन लोग हिपेरिन मिलाते हैं। ये क्या होता है, प्रतिस्कंदन होते हैं, आप लोगों को पता होगा, ठीक है। ये मिलाने पर क्या होगा, ब्लड का जो क्लॉट होता है वो नहीं हो पाएगा। उसके बाद इनको अपन लोग किस में भेजते हैं, सेलोफेन ट्यूबल, सेलोफेन ट्यूब के अंदर इसको भेजते हैं, ठीक है। इसके अंदर जो फ्लूइड होता है, ये जो सेलोफेन ट्यूब जिस फ्लूइड में जिस तरह उसमें पड़ी रहती है, ठीक है, घिरी रहती है, उसके अंदर प्लाज्मा के समान सब कुछ होता है, लेकिन उसमें नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट नहीं होता है। बच्चों याद रखना अपन को, क्या नहीं होता है इसके अंदर, प्लाज्मा के समान सारे कंपोनेंट, सारे संगठन उपस्थित होते हैं, लेकिन इसमें नाइट्रोजनस अपशिष्ट पदार्थ नहीं होते हैं। अब होता क्या है, इनके अंदर जो अणु होते हैं, ठीक है, उनका आवागमन सांद्र प्रवणता के अनुसार होता है। तो सिंपल सी बात है, देखो इस फ्लूइड के अंदर, इस द्रव के अंदर तो नाइट्रोजनस के वेस्ट प्रोडक्ट बिल्कुल भी नहीं, यानी कि क्या है, जीरो है, लेकिन अपने ब्लड के अंदर तो ही है। तो ज़्यादा से कम की तरफ आ रहे हैं, इसका मतलब इसको अपन लोग क्या बोलते हैं, विसरण बोलते हैं, ठीक है, डिफ्यूजन बोलते हैं। और इसमें किसी भी प्रकार की ऊर्जा वगैरह की आवश्यकता भी नहीं होती है। तो नॉर्मली आसानी से आसानी से जो नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं वो कहाँ पर आ जाते हैं, इससे अपोहनी द्रव यानी कि इस फ्लूइड के अंदर आ जाते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ बात करते हैं उसके बाद अपन लोग इसके अंदर हिपेरिन विरोधी डालकर, जो एंटी हिपेरिन कंपोनेंट होते हैं उनको इसके अंदर वापस से डाल देते हैं ब्लड में, और वापस से क्या करते हैं, इसको अपन लोग वेंस के थ्रू, याद रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, किसके थ्रू, वेंस के थ्रू अपनी बॉडी के अंदर वापस से ब्लड को भेज दिया जाता है। तो ये जो यूरेमिया, ये जो मैं कहूँ कि हीमोडायलिसिस होता है, वो यूरीमिया वाले पेशेंट के लिए एक वरदान साबित होता है, ठीक है। यूरेमिया यूरेमिया से जो पीड़ित रोगी है उनके लिए ये एक प्रकार का वरदान साबित होता है। इसका भैया अगर परमानेंट इलाज पूछे, ठीक है, इसको दूर करने का अंतिम उपाय पूछे तो वो है किडनी ट्रांसप्लांट। क्या है बच्चों, वो किडनी ट्रांसप्लांट होता है। जब किसी मनुष्य के दोनों किडनीज काम करना बंद कर देती है तो आपको पता है भैया उसका लास्ट इलाज क्या होता है, किडनी ट्रांसप्लांट होता है। यदि ट्रांसप्लांट जो निकट संबंधी होते हैं, जैसे कि जुड़वा जिसको अपन लोग बोलते हैं, ठीक है, सिबलिंग जिसको अपन लोग बोलते हैं, उनके अंदर उनके अंदर बहुत अच्छे से हो जाता है। मोस्टली ऐसा माना जाता है कि ऑर्गन जो होता है वो रिजेक्ट नहीं करता बॉडी, नॉर्मल सी बात है, ठीक है। लेकिन जब दूर के रिलेटिव्स होते हैं या फिर अदर पीपल्स होते हैं, उनका अगर अपन लोग किडनीज लेते हैं तो भैया वो बहुत ज़्यादा रिजेक्ट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। नेक्स्ट डिजीज़ की अपन लोग बात करते हैं रीनल कैलकुलाई। कौन सी डिजीज़ है बच्चों, रीनल कैलकुलाई। इसको अपन लोग रीनल स्टोन भी बोलते हैं। इसके अंदर किडनीज के भीतर जो होता है वो कैल्शियम ऑक्सीलेट और कुछ फॉस्फेट का जमाव हो जाता है बच्चों। किसका, कैल्शियम ऑक्सीलेट और कुछ फॉस्फेट का जमाव हो जाता है, जो कि अघुलनशील क्रिस्टल सॉल्ट होते हैं, ठीक है। ये ऑक्सीलेट की जगह आप यहाँ पे आगे लिख लेना कैल्शियम ऑक्सीलेट, ठीक है, पूरा नाम लिखना। तो कैल्शियम ऑक्सीलेट के यहाँ पे क्रिस्टल जमा हो जाते हैं, जिसको अपन लोग क्या बोलते हैं, स्टोन बोलते हैं। ऐसा बोलते हैं ना भैया, स्टोन हो गया किडनी के अंदर, ठीक है। तो इसके अंदर बहुत ही खतरनाक अत्यधिक पेन होता है। देन अपन लोग बात करते हैं ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस की बात करते हैं। इसको अपन लोग ब्राइट डिजीज भी बोलते हैं। क्या, इसको अपन लोग ब्राइट डिजीज भी बोलते हैं, समझना। नेफ्रॉन के अंदर क्या हो जाता है, सूजन आ जाती है, कोई भी बैक्टीरिया के संक्रमण के कारण हो सकता है। इसके कारण क्या होता है, जो Excretory प्रोडक्ट होते हैं वो अपनी टांगें जो लिम्स होती है उनके टिश्यू के अंदर जमा होना स्टार्ट हो जाता है। इसके अंदर क्या होता है, एडिमा हो जाता है भैया, सूजन आ जाती है, एडिमा हो जाता है। तो नॉर्मली आपको ये याद रखना है। और भी बहुत सारी डिजीज होती है, यूरेमिया जैसे बात कर ली थी, इसके साथ साथ पॉलीयूरिया, ठीक है, यूरिन का जो वॉल्यूम होता है वो बहुत ज़्यादा होना, ग्लाइकोसूरिया जैसे जो यूरिन के अंदर ग्लूकोज का पाया जाना, ठीक है, हिमेटोयूरिया यूरिन के अंदर ब्लड का पाया जाना, ठीक है, ये सारे डिजीज भी इसी से रिलेटेड है, तो आपको ये भी एक बार देख लेना है। तो ये अपना चैप्टर हो गया कंप्लीट, ठीक है। तो भैया इसको अच्छे से देखो, रीड आउट करो और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस बना डालो, ठीक है, जो कि एग्जाम में आए हुए हैं इसी टॉपिक से, इसी चैप्टर से। तो बच्चों स्टडी करते रहो। Thank you so much, bye bye, take care.